bharat jodo yatra के दौरान rahul gandhi मधुबन में कबड्डी का मैच देखेंगे। पंजाब और हरियाणा के खिलाड़ी कबड्डी करते हुए नजर आएंगे और उस जगह पर कैसी है तैयारियां, हमारे संवाददाता हिमांशु नारंग की रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा करनाल जिले में प्रवेश कर चुकी है और शाम के समय rahul gandhi करनाल के मधुबन में कबड्डी का मैच देखेंगे। और ये आप देख सकते हैं कबड्डी का मैदान बनाया गया है, यहाँ पर सर्कल कबड्डी महाकुंभ होगा और पुलिस की जो व्यवस्था है यहाँ पर कड़ी की गई है ताकि कोई भी अप्रिय घटना यहाँ पर ना हो। आप देख सकते हैं कि congress के जो नेता हैं उन्होंने तैयारियां की गई है। एक भारत जोड़ो यात्रा का जो गुब्बारा है वो यहाँ पर लगाया गया है। इसके अलावा ये कबड्डी का मैदान बनाया गया है जहां पर हरियाणा और पंजाब के खिलाड़ी कबड्डी का खेल खेलते हुए नजर आएंगे। दूसरी तरफ ये मंच है जहां पर rahul gandhi और बाकी नेता बैठेंगे, कबड्डी का मैच देखेंगे। एक मंच सजाया गया है, आगे की तरफ सोफे हैं जहां पर तमाम congress के बड़े लीडर बैठेंगे और पीछे कुर्सियां लगाई गई हैं जहां पर congress के बाकी नेता बैठेंगे। साथ ही साथ स्टैंड बनाया गया है जहां पर आम पब्लिक और कार्यकर्ता इस स्टैंड में बैठकर कबड्डी का मैच देख सकेंगे। और चारों तरफ rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के पोस्टर हैं और पुलिस भी यहां पर तैनात रहेगी क्योंकि शाम के समय इस मुकाबले को rahul gandhi देखेंगे। और पूरी तरह से जो तैयारियां हैं वो कई दिनों से यहां पर की जा रही थी और ऐसे में आप देख सकते हैं कि जो कबड्डी का मैदान है वो पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है। यात्रा घरौंडा पहुंचेगी, उसके बाद rahul gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसके बाद यात्रा जो है वो आगे की तरफ बढ़ेगी और rahul gandhi शाम के समय कबड्डी का मैच मधुबन के इसी कबड्डी ग्राउंड में देखेंगे। फिर यात्रा करनाल शहर की तरफ बढ़ेगी और करनाल के एनडीआरआई चौक पर यात्रा का समापन हो जाएगा। Khabrain Abhi Tak के लिए करनाल से हिमांशु नारंग।